नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DAN Law में। आज बहुत ही आसान शब्दों में, बहुत ही आसान शब्दों में समझने वाले हैं Article 15 के बारे में। Article 15 क्या बात करता है? अगर Article 15 की बात करें तो Article 15 बात करता है prohibition of discrimination on ground of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। यानी कि बेसिकली ये प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन की बात करता है और प्रोटेक्ट करता है डिस्क्रिमिनेशन को। किस चीज़ का डिस्क्रिमिनेशन? चाहे तो वो रिलीजन यानी धर्म के आधार पर, या रेस यानी कलर ऑफ स्किन के आधार पर, या फिर कास्ट यानी जाति के आधार पे, सेक्स यानी जेंडर के आधार पे, या फिर प्लेस ऑफ बर्थ यानी कि जन्म के आधार पे आपको डिस्क्रिमिनेट करता है, तो उस डिस्क्रिमिनेशन से आपको बचाता है Article 15। सो Article 15 के क्लॉज 1 की अगर बात करें तो Article 15 के क्लॉज 1 क्या बात करता है? The state shall not discriminate against any citizen on grounds only of a religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। जाहिर सी बात है कि Article 15 क्लॉज 1 की बात करें तो यहाँ पर बात किया है स्टेट के बारे में, ध्यान से सुनिएगा, स्टेट के बारे में बात किया कि स्टेट शैल नॉट डिस्क्रिमिनेट, कि ये स्टेट की दायित्व बनती है कि वो आपको डिस्क्रिमिनेट ना करे on the basis of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर स्टेट की बात की गई है Article 15 क्लॉज 1 में। Now come to 15 clause 2। 15 clause 2 की अगर बात करें तो यहाँ पर बात किया गया no citizen shall discriminate on the ground of religion, race, caste, sex, place of birth. यहाँ पर सिटीजन की बात की गई है कि सिटीजन में कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो religion, race, caste, sex, place of birth को लेकर, या फिर on the subject to disability हो गया, लाइबिलिटी कंडीशन जैसे कि कुछ जैसे कि शॉप्स वगैरह में हो, या फिर पब्लिक रेस्टोरेंट, होटल्स, जैसे 15 क्लॉज 2 बात करता है, clause A, sub clause A की बात कर रहे हैं यहाँ पर 15 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए में, जहाँ पर बात करता है शॉप्स वगैरह, पब्लिक रेस्टोरेंट्स हो गए, होटल्स वगैरह हो गए, या कोई ऐसा स्थान जो पब्लिक के लिए हो, वहाँ पर जहाँ पर लोग एंटरटेनमेंट करते हैं, ऐसे जगहों पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो, ये इन सारी चीज़ों को लेकर। ओके, Article 15 clause 2 clause B की बात करें तो यहाँ पर कहता है कि अगर आप यूज कर रहे हो क्या वेल्स, यानी कि जो कुआँ होता है या फिर कुएँ से पानी निकालना है, तो अलग-अलग जाति के लोग, अलग-अलग धर्म के लोग उस पानी को निकाल रहे हैं, तो उस आधार पे अगर डिस्क्रिमिनेशन होगा तो यह भी गलत है। तो ऐसी चीज़ें पहले के ज़माने में हुआ करता था, तो इसी वजह से इस चीज़ों को भी डाल दिया गया है। या फिर कोई बाथिंग घाट्स है जहाँ पे लोग आज भी स्नान करते हैं नदी किनारे, वहाँ पर एक जात के लोग, एक पंथ के लोग या एक धर्म के लोग, तो इस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन ना हो, तो ये सारी चीज़ों को रखा गया है कि ऐसा भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। और कोई भी चीज़ें जैसे स्टेट फंड से आता है और वो पब्लिक के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि पब्लिक के पीने के लिए रास्ते पे, रोड पे बहुत जगह जगह पानी वगैरह या हाथ धोने के लिए लगा रहता है, तो वाटर टैंक वगैरह, तो इससे रिगार्डिंग भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। सो 15 क्लॉज 3 महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, यानी कि एक तरीके से स्टेट को ये आर्टिकल जो है, Article 15 जो एक बात करता है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, लेकिन स्टेट ऐसा कोई कानून बना सकता है महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए। ओके, तो ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जैसे जानते ही आप। Article 15 क्लॉज 4 की अगर बात करें, Article 15 क्लॉज 4 क्या बात करता है? Article 15 क्लॉज 4 बात करता है कि nothing in this article in clause 2 of article 29, यानी कि आर्टिकल 29 का क्लॉज 2 क्या बात करता है कि इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज़ के लेकर को लेकर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बना है तो उसमें जो पढ़ रहे हैं लोग उनको उस बेसिस पे उनके एडमिशन में नहीं रुका जा सकता है, जो कि जैसे कि, अ, place of birth, race, religion, इस बेसिस, इन ग्राउंड्स पे इनको एडमिशन के लिए नहीं रोका जा सकता है। बेसिकली ये 29 क्लॉज 2 ये बोलता है जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बना है माइनॉरिटीज़ के लिए। ओके, सो ये protection of interest of minorities के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बनता है। तो बेसिकली अगर कोई कानून सरकार बनाती है for the advancement of socially educationally backward classes के लिए या फिर शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, तो ऐसा उनके लिए रिजर्वेशन डाल सकता है स्टेट चाहेगा तो। सो, इससे Article 29 क्लॉज 2 का कोई मतलब कुछ बिगड़ेगा नहीं, समझ लीजिए। Now come to Article 15 clause 5। 15 clause 5 क्या बात करता है? 15 क्लॉज 5 सीधे बात करता है, देखो Article 19 clause 1 sub clause G क्या बात करता है? Article 19 clause 1 sub clause G सीधे बात करता है कि to practice any profession और to carry any occupation, trade और बिजनेसेस, यानी कि आप कोई भी व्यवसाय कर सकते हैं देश में, कोई भी प्रोफेशन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, ये सारी आज़ादी देती है, कोई भी बिजनेस कर सकते हैं। लेकिन यहीं पर क्या है कि स्टेट अगर कोई रिजर्वेशन लाता है तो इससे अगर उसको नुकसान होगा तो वो इस, इसको लेकर कोर्ट नहीं जा सकता है कि यहाँ पर वायलेशन है Article 19 clause 1 sub clause G का, क्योंकि अगर स्टेट अगर कोई कानून बनाता है for the advancement of, uh, socially educationally backward class के लिए या फिर शेड्यूल ट्राइब्स के लिए या फिर शेड्यूल कास्ट के लिए, तो इसको लेकर नहीं जा सकता। सेम नेक्स्ट जो अमेंडमेंट 103 अमेंडमेंट जो आया था, 103rd अमेंडमेंट, जो कि किससे चीज़ से रिलेटेड था, वो था ई डब्ल्यू एस के लिए। किसके लिए था? ई डब्ल्यू एस के लिए। तो उसमें भी यही चीज़ बोला गया था, ये Article 15 क्लॉज 6 एक ऐड है। तो Article 15 क्लॉज 6 में क्या, क्या कहा गया कि नथिंग इन दिस आर्टिकल और sub clause G of clause 1 और आर्टिकल 19 और clause 2 of Article 29 shall prevent the state from making any law. वही चीज़ फिर से बोल दिया गया, जैसे एस सी, एस टीज और, अ, एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए जो लाया गया था उसमें कहा गया कि थर्टीन ट्वेंटी नाइन क्लॉज 2 का वायलेशन नहीं होगा, 19 clause 1 sub clause G का वायलेशन नहीं होगा। तो वही चीज़ यहाँ पर बोल दिया गया कि इसका भी वायलेशन नहीं होगा, तो for the advancement of E W S के लिए बन सकता है, उनके एडवांसमेंट के लिए रिजर्वेशन है। तो ये 15 क्लॉज 6 उसको देख लीजिएगा। Thank you so much.